उनलाइन क्लासेज में गट्टू चिंकी की शैतानिया कोरोना वाइरस की वजह से सारे स्कूल और कॉलेजिस बंद हो चुके थे स्कूल बंद होने की वजह से गट्टू और चिंकी के उनलाइन क्लास शुरू हो गए थे गुड बॉनिंग बच्चो दो महिने बाद आप सबको देखकर बड़ा अच्छा लगा स्कूल शुरू होने तक हम ऐसे ही ऑनलाइन पढ़ेंगे आप लोग अपने-पने माइक्स म्यूट रखना, कैमरा ओन रखना और ध्यान लगा कर पढ़ना क्योंकि कोई सो गया तो मैं यहां से चौक फेंकर जगा नहीं सकता ऐसा कह कर मिश्रा सर हसने लगते हैं और पढ़ाना शुरू करते हैं गट्टू और चिंकी ऑनलाइन क्लास में मन लगा कर पढ़ते हैं इस प्रकार दो-तीन दिन गट्टू और चिंकी का इंटरस्ट बना रहा लेकिन दोनों धीरे धीरे ऑनलाइन क्लास में बोर होने लगे और ऑनलाइन क्लास में शैतानिया करने लगे चिंकी मैं बोर हो गया हूँ मैं भी चलो थोड़ी मस्ती करते हैं गट्टू चिंकी क्या बात कर रहे हो तुम दोनों सर हमें आपकी आवाज नहीं आ रही आप क्या कह रहे हो क्या बात कर रहे हो बाकी बच्चों तक तो आवाज पहुँच रही है क्यों बच्चों हाँ सर हमें आपकी आवाज आ रही है गट्टू चिंकी देख कर हसने लगते हैं पीछे मम्मी खड़ी थी वो दोनों की हरकतें देख रही थी दूसरे दिन जब ओनलाइन क्लास शुरू हुई तो फिर से गट्टू और चिंकी के शतानिया शुरू हो गई आज भी मिश्रा सर को परेशान करते है हाँ हाँ क्यों नहीं गट्टू चिंके ध्यान कहा है तुम्हारा चलो मेरे सवाल का जवाब दो ताज महल कौन से शहर में है सर हमें नहीं पता अभी तो बताया मैंने तुम्हारा ध्यान ही नहीं था चिंकी तुम बताओ कहा है ताज महल मिश्रा सर की आवाज सुनकर चिंकी धर जाती है और अपना माइक म्यूट कर देती है सर तो गुसा हो गए, अब क्या करे अब एक काम करते है, सर को बोलते है कि आपकी आवाज नहीं सुनाई दे रही आप दिख भी नहीं रहे, नेटवर्क इशु बता कर क्लास ही बंद कर देते है ये अच्छा आइडिया है चिंकी माइक आउन करती है और कहती है सर ना तो हमें आपकी आवाज सुनाई दे रही है और ना ही आप दिखाई दे रहे हो लगता है हमारे नेटवर्क का प्रॉब्लम है हम दोबारा कनेक्ट करते है ऐसा कहकर चिंकी आउनलाइन क्लास डिसकनेक्ट करती है क्लास डिसकनेक्ट होते ही गट्टू और चिंकी हसने लगते है ये उल्लू बनाया, बड़ा मज़ा आया हमारा नटवर्ग तो सबसे स्ट्रॉंग है हाँ, लेकिन ना तो ये बात मिश्रा सर समझ पाएंगे और ना ही हमें पनिश्मेंट दे पाएंगे ऐसा कहकर गट्टू और चिंकी फिर से उचलने लगते हैं कि अचानक पीछे से मम्मी और पापा दोनों आते हैं तुम दोनों की शैतानिया खतम हो गई हो तो हम ये कम्प्यूटर उठा कर ले जाएं मम्मी की बात सुनकर गट्टू और चिंकी चौक जाते हैं मम्मी पापा आप ये कम्प्यूटर कहा ले जा रहे हो ये तो ठीक है, इसमें कोई बिगाड नहीं है बिगाड कम्प्यूटर में नहीं, तुम दोनों के दिमाग में है इसलिए पढ़ाई छोड़कर दोनों शैतानिया करने में लगे हो और इसलिए अब हम ये कम्प्यूटर किसी गरीब बच्चे को देने जा रहे हैं जो कम्प्यूटर ना होने के कारण ओनलाइन क्लास अटेंड नहीं कर पा रहा और एक बात, तुम दोनों की सारी शैतानियां हम मिश्रा सर को फोन करके बताने वाले हैं आप खड़े क्या हो, उठाओ कम्प्यूटर पापा मम्मी का रवया देख कर गट्टू चिंकी को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो माफी मांगने लगते हैं सौरी मम्मी पापा, हम आगे से ऐसा नहीं करेंगे ध्यान लगा कर क्लास अटेंड करेंगे कोई शैतानी नहीं करेंगे पर प्लीज आप ये कम्प्यूटर ना ले जाना और ना ही मिश्रा सर से हमारी कम्प्लेंट करना ऐसा कह कर दोनों रोने लगते हैं तो पापा कहते हैं बच्चों, पहले ही करोना से पूरा देश परिशान है स्कूल बंध होने की वजह से तुम्हारा नुकसान हो रहा है और ऐसे में तुम्हारे टीचर तुम्हें पढ़ाने का प्रयास कर रहे है तो तुम्हें उनका साथ देना चाहिए कि उनकी मुश्किलें बढ़ानी चाहिए तुम्हारे पास सारी सुविधाएं है, फिर भी तुम्हारा ऐसा बरताव है और उधर बिचारे गरीब बच्चे पढ़ना चाहते हैं तो ना उन्हें कोई पढ़ा रहा है और ना ही ओनलाइन पढ़ने की कोई सुविधा उनके पास है इसलिए तुम्हारे पास जो है उसकी कीमत करो और ध्यान से पढ़ो हम आप दोनों की बात समझ गए हैं अब हम शरारते नहीं करेंगे फिर क्या चिंकी फिर से कंप्यूटर पर ओनलाइन क्लास कनेक करती है और दोनों मन लगा कर पढ़ने लगते हैं